BHUTAN CLAIM, इस वीडियो के जरिए हम BHUTAN CLAIM से संबंधित जो डीए है उसके बारे में और बीसीए के बारे में जानेंगे, यानी कि भूटान कंपनसेटरी अलाउंस के बारे में जानकारी देंगे। BHUTAN CLAIM, जो भी PBORS भूटान में टेम्परेरी ड्यूटी पर जाते हैं वो अब्रॉड में मिलने वाले डेली अलाउंस के लिए हकदार होते हैं। इमटाट यानी कि Indian Military Academy of Training एक ट्रेनिंग संस्थान के रूप में स्थापित की गई है जिसमें भूटानीज आर्मी को ट्रेनिंग दी जाती है। PBORS जो भूटानीज आर्मी के साथ जॉइंट ट्रेनिंग करने के लिए जाते हैं उनको टी आर 268 के अनुसार डीए का यानी कि डेली अलाउंस का पेमेंट किया जाता है। आर्मी पर्सनल का भूटान डेपुटेशन के दौरान भी वही रैंक रहता है जो डेपुटेशन से पहले उनका इंडिया में था, बशर्ते उनको उसी रैंक के लिए सैलरी मिल चुकी हो और अगर वो इंडिया में होते तो उसी रैंक पर बने रहे होते। इसी तरह जो भूटान कंपनसेटरी अलाउंस है यानी कि बीसीए, ये डिफेंस सर्विस पर्सनल जो प्रोजेक्ट धनतक में सर्विंग है या अपनी सेवाएं दे रहे हैं या इमटाट भूटान में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, उनको ये बीसीए दिया जाता है। इसी तरह डेली अलाउंस जो दिया जाएगा वो para 268 ऑफ ट्रेवल रेगुलेशन के हिसाब से ही आपको नेपाल और भूटान के डेपुटेशन के दौरान दिया जाता है। The PBORs detailed for duty abroad are to be paid the full entitled DA at the rate prescribed for that country, यानी कि जिस कंट्री में आप विजिट करते हैं उस कंट्री का आपको पूरा डीए दिया जाएगा, सब्जेक्ट टू कंडीशन दैट कि आपके मूवमेंट्स ऑर्डर या गवर्नमेंट लेटर्स में क्या लिखा गया है। इसी तरह जो होस्ट कंट्री अगर आपको एकोमोडेशन और मील प्रोवाइड कराती है या फिर आपको फ्री लॉजिंग और बोर्डिंग दिया जाता है या खाना पीना दिया जा रहा है तो आपको टोटल इंटाइटलमेंट, इंटाइटल्ड डीए का 25% ही एडमिसिबल होगा। आइए देखते हैं कि डीए एडमिसिबिलिटी के लिए नियम और शर्तें क्या हैं। अगर पीपीओआर इंडिया में पोस्टेड हैं और टेम्परेरी ड्यूटी पर इंडिया से भूटान जाते हैं तो डेली अलाउंस का जो रेगुलेशन, रेगुलेट होगा, रेट जो होगा वो किस तरह से होगा, आइए वो देखते हैं। फर्स्ट 14 डेज के लिए फुल डीए एडमिसिबल होगा। नेक्स्ट 14 डेज के लिए जो भी डेली अलाउंस उनको दिया जा रहा है जिसके वो हकदार हैं उसका 75% उनको दिया जाएगा। इसी तरह उसके आगे के प्रत्येक दिन के लिए यानी कि जो एडिशनल डे उनका होगा उसमें 60% ऑफ एडमिसिबल डीए, द जिस डीए के वो हकदार हैं उसका 60% डीए दिया जाएगा।
इसी तरह अगर सर्विस पर्सनल भूटान में ही पोस्टेड हैं और विद इन द कंट्री यानी कि भूटान में ही उन्हें टेम्परेरी ड्यूटी के लिए भेजा जाता है तो जो डीए दिया जाएगा वो इस तरह रहेगा। फर्स्ट फोर्टीन डेज के लिए फुल एडमिसिबल डीए दिया जाएगा। नेक्स्ट फोर्टीन डेज के लिए जिस डीए के वो हकदार हैं उसका 75 परसेंट और उसके आगे के प्रत्येक दिन के लिए जो भी एडिशनल डे होंगे उसमें उन्हें 50 परसेंट ऑफ एडमिसिबल डीए यानी कि जिस डीए के वो हकदार हैं उसका 50 परसेंट डीए उनको दिया जाएगा। इसी तरह जितने दिन भी आप भूटान में स्टे करते हैं उतने दिन का ही आपको डीए दिया जाएगा। जो भी PBORS फ्री राशन और अकोमोडेशन ले रहे हैं होस्ट कंट्री से, उन्हें टोटल एंटाइटलमेंट ऑफ डीए जो यानी कि उसका सिर्फ 25 परसेंट ही उनको मिलेगा। जो डीए का फुल रेट है वो उसको किस तरह से कैलकुलेट होगा, वो है 75 percent of 60 US dollar यानी कि 45 यूएस डॉलर ही आपको फुल रेट ऑफ डीए के हिसाब से दिया जाएगा। और जो भी जब भी आप क्लेम करते हैं तो डॉलर का जो रेट है, जो उस डेट का करंट रेट है, वो आपको अपने क्लेम में लिखना बहुत जरूरी है। भूटान कंपनसेटरी अलाउंस यानी कि BCA, Bhutan compensatory allowance defence force के डिफेंस फोर्स पर्सनल्स को जो इमटाट में पोस्टेड होते हैं उनको दिया जाता है। उसका रेट इस तरह से है। Grade pay from 1900 to 4200 69 to 63 rupees. Grade pay 4600 से 5400 तक है तो 80,787 और ग्रेड Pay अगर 6600 है तो अमाउंट है thirteen one lakh thirty eight thousand two seventy nine. Correct है।